बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं Dining Hour आज हम विलादत हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे ब्लैक फारेस्ट केक बना रहे हैं, जिसे मरियम हसन और मुस्तफ़ा ने कटिंग किया। मैं आंटी नफीसा और कासिम भाई की तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। कासिम भाई ने मनकबत पढ़ी और आंटी नफीसा ने बहुत खूबसूरत दुआ करवाई। रेसिपी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बेल आइकन प्रेस करने से आपको वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले फ्री में मिल जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी रेसिपी को शुरू करते हैं। तीन अंडों को अलग अलग तोड़ के एक बाउल में डाल देते हैं। चार मिनट तक इसे हाई स्पीड पे बीट कर लेते हैं। चीनी नौ खाने वाले चम्मच इसे पीस के बारीक छलनी में छान लिया है। चार मिनट के बाद इसमें पिसी हुई चीनी भी डाल देते हैं। एक दफ़ा इसे मिक्स कर लेते हैं ताकि पिसी हुई चीनी ना उड़े। उसके बाद दो मिनट तक लाजमी बीट कर लें। केक का बैटर काफ़ी हद तक फ्लफ़ी हो गया है। केक खाने में हैवी ना लगे सो बारह खाने वाले चम्मच अच्छी क्वालिटी का ऐसा ऑयल इस्तेमाल करें हैं जिसकी कोई भी खुशबू ना हो। Vanilla essence one and half teaspoon. Cake को नरम बनाने के लिए दो खाने वाले चम्मच दही, ये रूम टेम्परेचर पे है, दो ही खाने वाले चम्मच घी अच्छी क्वालिटी का या मक्खन शामिल कर दें। स्पैचुला से पैन को अच्छी तरह से साफ़ कर लेते हैं। दो मिनट के लिए दोबारा से एक बीटर को ऑन कर लिया। आप हैंड विस्क का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके साथ ही मैं आपको बताती चलूँ, खुश्क अज्जा में मैदा साढ़े दस खाने वाले चम्मच और कोको पाउडर ये सब पाँच खाने वाले चम्मच ही जाएंगे। बेकिंग पाउडर एक चाय की चम्मच भर के और आधी चाय की चम्मच मज़ीद। अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्सअप कर लेते हैं। छान के डालेंगे, छानने से एयर पास होती है जिससे केक सॉफ्ट और मॉइस्ट बनता है। स्पैचुला की मदद से इसे थोड़ा मिक्स कर लेंगे ताकि जब हम एग बीटर ऑन करें ना तो ये उड़े ना। ये काफ़ी हद तक मिक्सअप हो गया है। सो सहूलत के लिए एग बीटर का इस्तेमाल कर लेते हैं। बस इसे इतना मिक्स करना है कि किसी किस्म के लम्स ना रहे। ओवर मिक्सिंग बिल्कुल नहीं करनी क्योंकि इससे भी समटाइम्स केक हार्ड बन जाता है। केक मोल्ड को ऑयल से ग्रीस कर लेते हैं। ये केक पैन चूँकि हार्ट शेप का है सो थोड़ा सा निशान से डिस्टेंस रखते हुए कैंची से काट लेते हैं। नीचे की सतह पे बटर पेपर को फिक्स कर लेने के बाद ऊपर भी ऑयल से ग्रीस कर लेंगे, इससे पेपर इसके साथ ही चिपक जाएगा। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, इससे चैनल को ग्रो होने में मदद मिलेगी। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो फटाफट से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। एक मिनट तक केक को इस तरह से टैप कर लेंगे। टैप करने से एयर बबल्स रिलीज़ हो जाते हैं। केक बेक करने के लिए हैवी बॉटम वाले पतीले का हम इस्तेमाल करें। इसमें दो बॉल्स में पानी डाल दिया है।
पानी।
जब बॉइलिंग पॉइंट पे आएगा तो इसका मतलब है कि पतीला प्री हीट हो चुका है और पानी से स्टीम बनेगी जिससे केक बहुत ही मॉइस्ट बनेगा।
केक को बेक करते हुए ढक्कन के ऊपर कपड़ा लगा देंगे, इससे जो स्टीम बनेगी ना वो केक के ऊपर नहीं गिरेगी। हीट को जब फोकस किया तो समझ आया, ओहो मैं तो मीडियम लो हीट करना भूल गई, ये तो काफ़ी कम हीट है। लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह केक बहुत अच्छी तरह से बेक हो गया। तकरीबन एक घंटे का टाइम हो चुका है। छुरी बिल्कुल साफ़ आई है, सो इसे निकाल लेते हैं। इसे रैक पे नहीं रखेंगे बल्कि एक दूसरे ठंडे पतीले में रख देंगे। जब ये अपनी हीट में ठंडा होगा ना तो इससे केक बहुत ही सॉफ्ट और मॉइस्ट होगा। बटर पेपर को अलग कर लेते हैं। आप सोच रहे होंगे एक घंटा तो इसने पैन में रखा, इस दौरान में क्या किया, ये मैं अभी आपको दिखाती हूँ। आज के दिन ही वीडियो बनाई और आज ही अपलोड करनी थी, सो फटाफट से केक को टर्न टेबल पे शिफ्ट किया और अब इसे तीन हिस्सों में डिवाइड कर लेते हैं। लुक वाइज देखें कि कितना खूबसूरत लग रहा है। इसे काटना निहायत ही आसान है, बस छुरी को हाफ हिस्से तक लेके जाएंगे और बस बराबर से यूँ ज़िगज़ैग आगे पीछे करते हुए छुरी चलाते जाएं। ये देखें ऐसे लग रहा है ना हमने किसी कटर से काटा है। केक पे क्रीम अप्लाई करने से पहले मैं आपको बता दूं, जब केक बेक हो रहा था तो एक घंटे के दौरान हमने अच्छी तरह से क्रीम को व्हिप कर लिया। क्रीम को बीट करते हुए जैसे इसमें हल्के से पीक्स बनने लगे ना, तो केक पे कुछ भी लिखना हो उसके लिए हम क्रीम को पहले निकाल लेते हैं। मेरे ख्याल है ब्लैक फारेस्ट केक है ना तो ब्लू कलर ठीक रहेगा, सो इसे अच्छी तरह से मिक्सअप कर लेते हैं। क्रीम को किस तरह से बीट किया जाता है, व्हिप किया जाता है, इसकी मुकम्मल रेसिपी अगर आप देखना चाहें तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। केक को सोक करने के लिए हम पानी का सिरप नहीं बनाएंगे बल्कि दूध का इस्तेमाल करें। तीन सौ एम एल दूध में डेढ़ खाने वाला चम्मच चीनी डाल के अच्छी तरह से मिक्सअप कर लिया है। केक के किनारों तक भी अच्छी तरह से इसे दूध से सोक कर लिया है। केक की पहली लेयर पे क्रीम अप्लाई कर लेने के बाद बस इसे रफली छुरी से फैला लेते हैं, बहुत स्मूथ करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। हम इसमें डार्क कुकिंग चॉकलेट का इस्तेमाल करें, किसी भी कैश एंड कैरी से आपको ये आसानी से मिल जाएगी। चाहें तो चॉकलेट चिप्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चॉकलेट को बस क्रश करके इस पे लगा देना है। केक के दूसरे स्लाइस को इसके ऊपर रख के फिर से दूध से सोक कर लेते हैं। फिर से व्हिप की हुई क्रीम को ऊपर लगा देते हैं। इस बार भी क्रीम को रफली फैला देते हैं। चॉकलेट को आप किसी अंदाज में भी क्रश कर सकते हैं। पीलर या ग्रेटर आपको जो भी आसान लगे, बस चॉकलेट से खूब अच्छी तरह से कवर करके दोबारा से थर्ड लेयर के ऊपर रखते हैं। ये मैं आपको करीब से दिखाती हूँ। देखिए नीचे की दो लेयर्स को हमने दूध से सोक किया था तो नीचे की दोनों लेयर्स दूध से सोक होने की वजह से फूल गई हैं, साइज़ में थोड़ी बड़ी हो गई हैं। सो थर्ड लेयर को नरम बनाने के लिए दूध से सोक कर लिया है। अब ढेर सारी चॉकलेट इस पर क्रश करके डालेंगे। मैंने अपने बाबा की बर्थडे पे जो केक बनाया था ना, उसमें हमने चॉकलेट को मेल्ट करके क्रीम में मिक्सअप करके लगाया था। अगर आप उस chocolatecake की रेसिपी जानना चाहें तो ऊपर आई बटन में इसका लिंक दिया है, इसे क्लिक करने से वो रेसिपी आप जान सकते हैं। ढेर सारी क्रीम ऊपर की सतह पे लगाई थी, सो ऊपर से फैलाते हुए नीचे भी छुरी को तीखा रखते हुए फैलाते जाएंगे।
छुरी को तिरछा ऊपर की तरफ लेके आते जाएंगे, क्रीम कुछ लेवल में आती जाएगी। दस मिनट के लिए फ्रिज में रखते हैं। फ्रिज में तकरीबन आधा घंटे के लिए इसे रख दिया था। अब छुरी को इस तरह से सीधा रखते हुए इसे लेवल में कर लेते हैं। एक्स्ट्रा जो भी क्रीम है इसे हटा देते हैं। केक पे कुछ भी लिखना हो उसके लिए टिप है, हल्का सा छुरी से निशान बना लें। थर्ड एंड फोर्थ शबान मुबारक लिखते हुए, सॉरी मैं टाइम की कमी की वजह से रिकॉर्ड नहीं कर पाई। क्रश की हुई चॉकलेट नीचे की सतह पे लगा देंगे। अगर आप मिलादुन्नबी cake by dining hour लिखेंगे तो केक पे किस तरह से लिखा जाता है वो आप सब रेसिपी देख पाएंगे। केक को थोड़ा कलरफुल बनाते हैं, सो एक खाने वाला चम्मच किसी भी हल्के रंग का जैम ले लें, इसे माइक्रोवेव कर लें। एक मिनट माइक्रोवेव करने से पिघल गया है, सो फूड कलर शामिल कर लेते हैं। एक घंटे के बाद जैम को अच्छी तरह से मिक्सअप करके पाइपिंग बैग में फिल करके अपनी पसंद का कोई भी डिज़ाइन बना लें। केक पे कैंडल्स लगा ली। सो अब आंटी नफीसा के घर चले गए। आंटी नफीसा ने माशाल्लाह काफ़ी लाइटिंग का अहतमाम किया हुआ था, बहुत सी प्यारी प्यारी कैंडल्स लगाई हुई थी।
हो मोमिनो मुबारक तकमील पंजतन की, पहनेगा अपने सर पर दस्तार जो हसन की। दुनिया में सब्र का वो सुल्तान आ गया है। खुशियाँ मनाओ लो शाबान आ गया है।
मुस्तफ़ा टेस्ट कर रहे हैं।
वाह, ये मजे का है।
रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस करने से वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। दुआओं में याद रखें, फिर मिलेंगे बहुत सी मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। अल्लाह हाफिज़।